नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं NEWSONE11। वर्ल्ड कप में जहां हर मैच की अहमियत होती है, वहीं अगर एक मैच रद्द होता है तो इससे समीकरण जो है वो बदलते हुए जरूर दिखते हैं। बात अगर आज के मैच की करें तो आज का मैच भारत और पाकिस्तान के बीच का मैच है और इस बीच अगर हम बात टाइम जो टेबल होता है, पॉइंट टेबल, अगर उसकी बात कर लें तो पहले स्थान पर ऑस्ट्रेलिया की टीम है जिसने पांच मैच खेले हैं, जिसमें से चार मैच में उसे जीत मिली है और एक में हार मिली है। और अंक तालिका की बात कर ले तो आठ नंबर उसे मिले है और वो पहले पायदान पर है। बात अगर दूसरे पायदान की कर रहे हैं तो न्यूजीलैंड की टीम है जिसने चार मैच खेले हैं, तीन में जीत मिली है, एक में उसे हार का, माफ कीजिएगा, एक जो मैच रहा है वो बेनतीजा रहा है जो कि भारत के साथ था, बारिश की वजह से वो भारत के साथ मैच धुल गया और सात अंक के साथ न्यूजीलैंड की टीम जो है वो दूसरे नंबर पर है। बात अगर तीसरे नंबर की करें तो इंग्लैंड जो है, इंग्लैंड है उसने चार मैच खेले हैं जिसमें तीन में जीत मिली है, एक में हार मिली है और उसके छह अंक हैं। बात अगर चौथे नंबर की करें तो चौथे नंबर पर भारत की टीम है जिसने तीन मैच खेले हैं और दो मैचों में उसे जीत मिली है। हालांकि एक मैच जो उसका न्यूजीलैंड के साथ था वो बारिश की वजह से रद्द हो गया था, इस वजह से बेनतीजा रहा, तो उसके लिए एक अंक उसे मिले और उसके तहत पांच अंक मिले हैं और वो चौथे नंबर पर है। पांचवें नंबर पर श्रीलंका है, छठे नंबर पर वेस्टइंडीज की टीम है, सातवें नंबर पर साउथ अफ्रीका है और आठवें नंबर पर बांग्लादेश की बात कर लें। और आज का जो भारत और पाकिस्तान का मैच है इसमें पाकिस्तान यानी कि चौथे नंबर, जो नौवें नंबर पर है वो पाकिस्तान की टीम है और दसवें नंबर पर अफगानिस्तान की टीम है और उसने अभी तक एक मैच भी नहीं जीता है, चार मैच उसने खेले हैं और चारों मैच ही उसने गंवा दिए हैं। बात अगर पाकिस्तान की कर ले तो नौवें नंबर पर है, चार मैच खेले हैं, एक में जीत मिली है, दो में हार और एक मैच उसका भी बारिश की वजह से धुल गया है। बारिश एक महत्वपूर्ण भूमिका अपनी निभाती है इन मैचों में। बात अगर करें तो सारी टीमों को नौ नौ मैच जिस तरीके से मैच खेलने हैं उसमें से अगर कोई टीम अगर छह मैच जीतती है तो बताया जा रहा है कि उसका सेमीफाइनल में जाना लगभग तय है। इस बीच अगर कुछ मैच रद्द होते हैं बारिश के कारण तो उसका खासा असर आने वाले मैचों पर पड़ सकता है, क्योंकि टीमों पर है जो दबाव है वो बढ़ता जाएगा। हम अगर बात करें कि जिस तरीके से एक दूसरे को नौ मैच के साथ जो खेलना है उसमें से अगर छह मैच अगर एक टीम जीतती है तो उसका सेमीफाइनल में लगभग स्थान तय माना जा रहा है। वहीं अगर भारत पाकिस्तान की बात कर ले तो इसमें जो मुकाबला होगा उस पर जो निगाहें सबकी टिकी हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि बारिश की वजह से ये मुकाबला धुल सकता है। हालांकि कुछ मुकाबलों में डकवर्थ लुईस पद्धति का भी यहां पर इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से श्रीलंका टीम पर इसकी मार पड़ी थी। वही पाकिस्तान और भारत का जो हमने बता रहा है कि एक एक मैच हम बता रहे हैं कि रद्द भी हो गया है। अब जरा रद्द होगा मैच तो क्या कुछ असर पड़ सकता है, यह भी एक आपको समझने की जरूरत है कि अगर कोई मैच रद्द होता है तो क्या होगा। जैसा कि हम कह रहे हैं कि अगर कोई टीम अगर छह मैच जीतती है तो उसका सेमीफाइनल में जाना लगभग तय माना जा रहा है। लेकिन अगर इस बीच कोई बारिश से मैच धुलता है तो उसका फायदा जो है वो जो अंक होते हैं वो बढ़ जाएंगे दोनों टीमों में और एक एक अंक दोनों टीमों को दिए जाएंगे और इस वजह से अंक तालिका में काफी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। लेकिन भारत की हम बात करें तो छह मैचों की जो हम बात कर रहे हैं, जिसमें से दो मैच भारत ने पहले ही जीत लिए हैं और एक मैच उसका दक्ष जो न्यूजीलैंड के साथ था वो बारिश की वजह से धुल गया है। तो अब जो उसके बाकी जो मैच है उसमें अगर बात कर लें तो उसके तीन मैच और अगर वो जीतता है या चार मैच और जीतता है तो वो सेमीफाइनल में पहुंचना उसका तय है। हालांकि जिस तरीके से हम बता रहे हैं कि अगला जो भारत का मैच है उसने बड़ी टीमों को पिछले मैच में हराया, ऑस्ट्रेलिया को हराया, उससे पहले साउथ अफ्रीका को हराया। हालांकि न्यूजीलैंड के साथ उसका जो मुकाबला था वो बारिश की वजह से धुल गया है और आज पाकिस्तान के साथ उसका मुकाबला है और पाकिस्तान के साथ अगर मुकाबला होता है तो यहां पर किस तरीके से होता है। हालांकि वर्ल्ड कप में पाकिस्तान पर हमारा खासा प्रभाव रहा है, इंडिया का खासा प्रभाव रहा है और रिकॉर्ड काफी अच्छे रहे हैं। और अगर इस वर्ल्ड कप की बात करें तो पाकिस्तान ने चार मैच खेले हैं, चार में से उसने दो गंवाए हैं और एक बेनतीजा रहा और एक में उसको जीत मिली है। लेकिन अगला जो भारत का मैच है वो हम आपको बता दें कि अगले जो भारत के मैच हैं वो श्रीलंका के साथ हैं, वो बांग्लादेश के साथ हैं और उसके साथ साथ अफगानिस्तान के साथ हैं। तो ये तीन जो टीम है वो आपको बता दें कि काफी कमजोर टीमें आंकी जाती हैं भारत के खिलाफ। अगर मैच होगा तो ये टीमें काफी कमजोर है, तो यहां पर इंडिया को जीत मिलेगी और मिल सकती है। इस वजह से हम कह रहे हैं कि सेमीफाइनल में इंडिया का पहुंचना तय बताया जा रहा है, क्योंकि अगर अंक तालिका की हम एक बार फिर से बात कर ले तो अंक तालिका में अफगानिस्तान के साथ जो हमारा आगे का मैच होगा अंक तालिका में वो अभी फिलहाल दसवें नंबर पर है। बात अगर बांग्लादेश की कर ले तो आठवें नंबर पर है और बात अगर श्रीलंका की कर ले तो वो यहां पर पांचवें नंबर पर है, क्योंकि अभी तक उसने पांच मैच खेले हैं और सिर्फ एक मैच में जीत उसे मिली है, दो मैच में उसको हार मिली है और दो मैच उसके बारिश की वजह से धुल गए हैं। तो श्रीलंका की टीम भी काफी यहां पर प्रेशर में दिख रही है और इस वजह से बताया जा रहा है, कहा यह जा रहा है कि लगभग टीम इंडिया का सेमीफाइनल में पहुंचना तय है, क्योंकि अगर आज का मुकाबला भी अगर धुलता है तो आगे जो तीन मुकाबले होने वाले हैं उसमें लगभग टीम इंडिया की जीत मानी जा रही है, क्योंकि अगला तीन मुकाबला जो है वो श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के साथ है और ये भारत के खिलाफ काफी कमजोर टीमें होती हैं। इस वजह से हम कह रहे हैं कि आने वाले दिनों में आपको एक बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। सेमीफाइनल में लगभग टीम इंडिया का पहुंचना तय बताया जा रहा है। आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ अविनाश पांडे। ऐसे ही तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को यूट्यूब पर SBSCRIBE कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक पर लाइक कर सकते हैं, साथ ही साथ आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को SBSCRIBE करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।